श्री साई भक्त लक्ष्मीबाई शिंदे ट्रस्ट के माध्यम से इस साल 22वां साई लक्ष्मी यज्ञ कार्यक्रम संपन्न हुआ। श्री साई भक्त लक्ष्मीबाई शिंदे ट्रस्ट की तरफ से हर साल लक्ष्मी यज्ञ किया जाता है। इसमें 108 जोड़ियां महापूजा को बैठती है, लेकिन कोरोना के चलते इस साल 27 जोड़ियां और कुछ ही लोग ये लक्ष्मी यज्ञ में शामिल करके ये यज्ञ बड़े भक्तिमय वातावरण में संपन्न हुआ। साई भक्त लक्ष्मीबाई शिंदे ट्रस्ट के अध्यक्ष अरुण गायकवाड़, सौ संगीता गायकवाड़, साई नाइन स्पोर्ट्स के संचालक साईराज गायकवाड़, स्नेहल गायकवाड़, इनके माध्यम से हर साल ये यज्ञ में अनेक राज्यों से भक्तगण आते हैं, लेकिन इस साल कोरोना की गाइडलाइन का पालन करते 27 लोग शामिल हुए, ऐसा ट्रस्ट के अध्यक्ष अरुण गायकवाड़ इन्होंने कहा।
ओम साईराम। मैं अरुण गायकवाड़ लक्ष्मीबाई शिंदे जी का पर पोता हूँ और श्री साई भक्त लक्ष्मीबाई शिंदे ट्रस्ट का अभी मैं मैनेजिंग ट्रस्टी भी बन गया हूँ। तो हर साल की तरह इस साल भी ये बाईसवा साई लक्ष्मी यज्ञ हुआ है। चौदह जनवरी मकर संक्रांति के दिन ये हर साल इक्कीस साल से ये महायज्ञ पर्व चल रहा है और शिर्डी में इस यज्ञ, यज्ञ के लिए हर जगह से, भारतवर्ष से हर जगह से, चेन्नई हो, मुंबई हो और नासिक, कोयम्बतूर, बेंगलोर, हर जगह से भक्तगण आते हैं और इस यज्ञ में सहभाग लेते हैं। हर साल की तरह हम इस बार भी साई भक्तों को जो सत्ताईस यजमान बैठे थे, हर साल तो वैसे एक सौ आठ यज्ञ, यज्ञ में लोग बैठते हैं, एक सौ आठ कपल्स बैठते हैं, सिंगल भी बैठते हैं कुछ लोग। तो इस बार, इस साल भी हम सबको ले, लेकर समा साई बाबा के समाधि मंदिर में साई बाबा को दर्शन को लेके जाते हैं और बाबा को ये यज्ञ में आने के लिए निमंत्रित करते हैं। और उसके बाद हम सब साई भक्तों को लेके यज्ञ स्थल में गए और फिर साढ़े आठ नौ बजे के आसपास यज्ञ शुरू हुआ, जो साढ़े बारह बजे तक चला। और इस यज्ञ में सुख शांति, लक्ष्मी प्राप्ति, इसके लिए यज्ञ होता है और अपने पितरों की पूजा भी होती है। तो ये चार घंटे, चार साढ़े चार घंटे का यज्ञ हर साल शिर्डी के जो ग्रामाचार्य है वैभव शास्त्री रत्न पारखी गुरुजी, ये हर साल इस यज्ञ का पौरोहित्य करते हैं। ये उनका भी एक इक्कीसवां साल चल रहा है। पहले एक साल तो दूसरे गुरुजी ने किया था। और इस साल ये यज्ञ को, यज्ञ में नाइन कॉइन्स, ये जो बाबा ने मेरी माँ की दादी लक्ष्मीबाई शिंदे जी, ये मेरी माँ की दादी है। मैं गायकवाड़ हूँ क्योंकि मेरी माँ का शादी होने के बाद शिंदे से गायकवाड़ सरनेम हो गया, इसलिए लोग ज़रा दुविधा में पड़ते हैं कि भाई शिंदे फैमिली को ये कॉइन्स दिए थे और अभी गायकवाड़ फैमिली में कैसे। तो लक्ष्मीबाई जी ने ये कॉइन्स अपनी बहू सोनूबाई नाना पाटिल शिंदे, और फिर सोनूबाई ने अपने बहू के पास न देते हुए अपने बेटी को दिया, क्योंकि बेटी ने उनका सेवा किया। तो ये नाइन कॉइन्स सेवा का प्रतीक है। तो ये नाइन कॉइन्स भी हर साल वो यज्ञ में सभी भक्तों के दर्शन के लिए रखते हैं और भक्तगण भी ये यज्ञ में आके इस नौ सिक्कों का बाबा के जो असली आखिरी निशानी है, ये इसका नवविधा भक्ति के नौ रूप, नव अंबिका पूजन, नवग्रह, इस रूप में जो नाइन कॉइन्स को जाना जाता है, पहचाना जाता है, तो इसका दर्शन करने के लिए भारतवर्ष से भक्तगण आते रहते। इस साल भी बहुत सारे भक्तगणों ने दर्शन लिया और हमारे शिरडी साई बाबा संस्थान के जो नवनिर्वाचित अध्यक्ष है, जो आशुतोष जी काले पाटिल, और उनके साथ यहाँ के जो हमारे ट्रस्टी है डॉक्टर एकनाथ राव गोनकर, श्री महेंद्र पाटिल शेळके और सुहास राव आहेर पाटिल और बाबा साहेब कोते पाटिल और और बाकी जो भी नीलेश कोते पाटिल जो बायजामा के वंशज है, वो सब लोग इस साल दर्शन के लिए हर साल आते हैं। इस साल हमारे साई बाबा संस्थान के अध्यक्ष भी नाइन कॉइन्स के दर्शन के लिए और यज्ञ में आहुति देने के लिए, पूर्णाहुति देने के लिए हमने उनको आमंत्रित किया था, वो भी आए, उनका भी हम बहुत शुक्र दिल से दिल से शुक्रगुजार करते हैं। तो ये यज्ञ महत्वपूर्ण होते जा रहा है। हम सभी साई भक्तों से अभी इसी OS News के जरिए अपील करते हैं कि अगले साल भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आके ये यज्ञ में शरीक होइए और बाबा के बाबा का और बाबा के नौ सिक्कों का आशीर्वाद पाइए। ओम साई राम, ओम साई राम। और ये OS News को मैं बहुत दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इन्होंने जो साई साई की महिमा और साई के नौ सिक्कों की महिमा कि इसमें जागरूकता ला रहे, ये बहुत महत्वपूर्ण कार्य है। और बाबा की जो लीला है जन जन तक, घर घर तक पहुंचनी चाहिए। इसका ये जो OS News कार्य कर रहा कर रहा है, मैं शिरडी ग्रामस्थों की तरफ से और श्री साई भक्त लक्ष्मीबाई शिंदे ट्रस्ट की तरफ से और हम शिंदे गायकवाड़ परिवार की तरफ से उनका बहुत शुक्रगुजार करता हूँ। ओम साई राम, ओम साई राम।
इसके लिए प्रतिनिधि अभिजीत ढाकर के शिर्डी।